तुम्हारे इंसान ना समझ है, इतना भी नहीं समझता कि बुरे वक्त में सावधानी बरतनी चाहिए, बुरे वक्त में सबसे पहले जो अपने हैं वो पराय हो जाते हैं, तोस्त दुश्चमन बन जाता है और जिस पर इंसान सबसे ज़ादा विश्वास करता है, वही आलिम है मालिक, सिर्फ एक खलती, एक बेफिकरी इंसान की दुनिया में उथल पुथल मचा देती है, जो पल पीच जाता है, हाथ से निकल जाता है, वो दुबारा वापस नहीं आता, ये कौन समझाएगा तुम्हारे इंसान को मालिक, ऐसे ही पल पल से जिन्दगी बनती है और ऐसे ही पल पल से पिखरती है, फिर दुख, दर्व, यातना और कश्ट के अलावा, जिन्दगी में कुछ नहीं बचता, मालिक, अब भी कुछ होना बाकी है क्या? क्योंकि अपने काले कारणामों के लिए, कुकर्मों के लिए, बुरे लोग रात के अंधेरे की, प्रतिक्षा ही क्यों करते हैं मालिक? सबका मालिक, एक मालिक, कमाल का है तुम्हारा ये इनसान खुद दूसरों के साथ विश्वास घात करता है और विश्वास करता है कि दूसरे उस पर विश्वास करें खुद दूसरों की इच्छाओं और खुश्यों में आग लगाता है और चाहता है कि दूसरे उसकी हर इच्छा पूरी करें खुद तो अपनों के साथ भी कुटिलता से वेवार करता है और अपेक्षा करता है कि पराए भी उसके साथ अच्छा वेवार करें परन तो ये कैसे संभाव है मालेक तुम्हारा ही तो न्याय है ना